हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं relaxo के बारे में। इस कंपनी का quarter two F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। relaxo footwear इस कंपनी के रिजल्ट की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट है वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है और ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी के यहाँ पर से इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है six hundred seventy five point thirty one crore rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। और पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर कंपनी की इनकम में वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। बाकी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर थोड़ी सी कंपनी की इनकम है वो बढ़ती हुई नजर आ जाती है। कंपनी के यहाँ पर से एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी का यहाँ पर से कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंजप्शन में और भी बहुत सारी जगह पर कंपनी के एक्सपेंसेस जाते हुए देखने को मिलता है। बाकी कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो वो देखने को मिलता है six hundred forty four point eight seven crore rupees के। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के जो एक्सपेंस है वो बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी के एक्सपेंस में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के यहाँ पर नेट प्रॉफिट के बारे में। टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी के पास नेट प्रॉफिट कितना बच रहा है, तो कंपनी का यहाँ पर से net profit for periodic year इस क्वार्टर का देखने को मिलता है वो है twenty two point forty crore rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में लगातार गिरावट आ रही है। इसके पीछे का यहाँ पर से रीज़न बस एक ही है क्या रॉ मटेरियल्स का जो प्राइसिंग है वो लगातार यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें तो zero point nine rupees per share का इस कंपनी का ईपीएस पहुंच चुका है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर लगातार गिरता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट मेरे हिसाब से तो भाई बहुत ही ज़्यादा ख़राब आया है और ऐसे ही रिजल्ट चलता रहा तो कंपनी के शेयर में मैसिव गिरावट आ सकती है। जो आप लोग इस कंपनी के शेयर में बिकवाली करना चाहते हो, टारगेट्स की बात करें अगर कंपनी के शेयर में करंट लेवल के ऊपर भी प्रॉफिट बुक करना चाहते हो कर सकते हो। बाकी इस कंपनी के अंदर one thousand one hundred eight rupees का level, one thousand two hundred forty eight rupees का लेवल और one thousand four hundred seven rupees का लेवल, ये सभी लेवल्स पर कंपनी के शेयर में प्रॉफिट बुक कर सकते हो। जो कंपनी के शेयर में आप लोग खरीदारी करना चाहते हो, बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया था और बाय ऑन डीप करना चाहते हो तो इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से आठ सौ पंद्रह रुपये का लेवल है, ये लेवल्स पर आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.